नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और मैं हूं आशुतोष। आपको पता ही होगा कि giriraj singh का nawada से टिकट काटकर बेगूसराय भेज दिया गया है और sahanwaj hussain का भागलपुर से टिकट काटकर वो सीट जेडीयू को दे दी गई। sahanwaj hussain नाराज हो गए थे और खबर थी कि उनको अररिया से पार्टी लड़ाना चाहती है, लेकिन sahanwaj ने साफ साफ मना कर दिया। यानी कि sahanwaj hussain किसी भी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव नहीं लड़ेंगे 2019 के आम चुनाव में, यानी कि कहीं से प्रत्याशी नहीं होंगे। लेकिन उनके लिए एक बड़ी खबर आई है और खबर यह है कि जो भारतीय जनता पार्टी ने 42 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की है, लगभग 42 लोगों का नाम इसमें शामिल है, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी का नाम शामिल है, अमित शाह जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनका नाम शामिल है। इसके अलावा कई और कद्दावर नेता हैं भाजपा के जिनका नाम इस लिस्ट में शामिल है। इस लिस्ट में स्टार प्रचारकों के इस लिस्ट में बाकायदा sahanwaj hussain का नाम शामिल है। यानी कि sahanwaj hussain पूरे बिहार भर में भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट मांगेंगे, उनका प्रचार करेंगे, प्रसार करेंगे भाजपा के प्रत्याशियों के लिए और एनडीए के प्रत्याशियों के लिए भाजपा की तरफ से प्रचार करेंगे sahanwaj hussain. sahanwaj hussain के अलावा आपको पता ही है giriraj singh कैसे रूठ गए हैं। City Post live के एडिटर इन चीफ ने आपको बताया था कि sahanwaj hussain ने बाकायदा अपनी नाराजगी जाहिर की है और प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश प्रभारी के खिलाफ उन्होंने कहा है कि वो उनको पहले जवाब दें कि उनका सीट क्यों बदला गया, उनको विश्वास में क्यों नहीं लिया गया सीट बदलने से पहले। जब तक उनको जवाब नहीं मिलेगा तब तक, यानी कि जब तक भूपेंद्र यादव और नित्यानंद राय उनको जवाब नहीं देते हैं तब तक वो बेगूसराय चुनाव प्रचार करने नहीं जाएंगे। अगर जवाब नहीं मिलता है तो चुनाव नहीं लड़ेंगे, ऐसा उनका कहना था giriraj singh का। लेकिन giriraj singh को पार्टी अपने तरफ से मनाने की पुरजोर कोशिश कर रही है। अब इसी क्रम में पार्टी ने उनको स्टार प्रचारक बनाया है। जाहिर सी बात है कि giriraj singh हिंदुत्व के पोस्टर बॉय माने जाते हैं, विशेष तौर पर अगर बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात करें तो। इसके अलावा वो भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड नेता है। भारतीय जनता पार्टी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी समय समय पर उनका प्रयोग करती रही है बतौर स्टार प्रचारक। तो giriraj singh को मनाने की कवायद में एक और कदम इसे माना जा सकता है, यानी कि स्टार प्रचारक बनाकर giriraj singh की नाराजगी को कम करना चाहती है पार्टी आलाकमान। और इसलिए पार्टी आलाकमान ने sahanwaj hussain, क्योंकि sahanwaj hussain पर भी बहुत सारे विवाद चल रहे थे, भारतीय जनता पार्टी ने बिहार से एक भी मुस्लिम चेहरे को प्रत्याशी नहीं बनाया है, तो इसलिए sahanwaj hussain और giriraj singh को स्टार प्रचारक की सूची में शामिल किया गया है। giriraj singh पहले भी देश भर में भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचार करते रहे हैं। इसके अलावा sahanwaj hussain स्टार प्रचारक हमेशा से रहे हैं, इस बार भी उनको बनाया गया है। तो कहीं ना कहीं इन दोनों नेताओं पर जो चल रहे विवाद थे उसको कम करने की या उसको रोकने की एक कवायद मानी जा सकती है भारतीय जनता पार्टी के तरफ से या भारतीय जनता पार्टी के आला कमान के तरफ से। आगे जैसे ही कोई और पॉलिटिकल लेटेस्ट अपडेट आएगा सबसे पहले आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए, पढ़ते रहिए city post live. और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार।